आज के टाइम पे 90 परसेंट लोगों की यही कंप्लेन होती है, बाल बहुत झड़ रहे हैं, बहुत टूट रहे हैं, बालों की ग्रोथ बिल्कुल नहीं हो रही है। अगर आप भी ऐसी कोई प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं तो आज मैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही बेहतरीन होममेड सोल्यूशन लेकर आई हूँ, जो कि डेफिनेटली ये आपके बालों का झड़ना टूटना रोकेगा और आपके बालों की ग्रोथ को फास्ट करेगा। आज हम लोग एलोवेरा जेल को यूज करके एक बेहतरीन Hair growth serum बनाएंगे। एलोवेरा हमारे बालों के लिए कितना यूजफुल होता है ये बात तो आप सभी जानते हैं। हमारे बालों में चल रही बहुत सारी प्रॉब्लम को ट्रीट करने के लिए एलोवेरा जेल को आप अलग अलग तरीके से यूज कर सकते हैं, लेकिन आज हम अपने बालों की ग्रोथ को फास्ट करने के लिए, अपने Hairfall को रोकने के लिए एलोवेरा जेल का हेयर सीरम बना के यूज करेंगे। एलोवेरा जेल में 75 पोटेंशियली एक्टिव न्यूट्रिएंट्स होते हैं, जिसमें essential proteins, amino acids, proteolytic enzyme, antioxidants, minerals और बहुत सारे विटामिन्स। इतने सारे एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स की वजह से एलोवेरा जेल हमारे बालों के लिए इतना यूजफुल और बेनिफिशियल होता है। इसलिए ये हमारे Hair growth को बूस्ट करता है, हमारे हेयर हेल्थ को सपोर्ट करता है, हमारे बालों को थिक बनाता है। जब आप एलोवेरा जेल को अपने रूट्स पे, अपने स्कैल्प में अप्लाई करते हैं तो ये आपके हेयर रूट्स को स्ट्रेंथन करता है, जिससे आपके बालों की जड़ें मजबूत होती हैं और ये आपके स्कैल्प हेल्थ को भी बहुत इंप्रूव करता है। अगर आपको स्कैल्प में डैंड्रफ है, ईचीनेस है, स्कैल्प में किसी भी तरह का इन्फ्लामेशन है, स्कैल्प इरिटेशन है, एक्जिमा है, एलोवेरा जेल के एप्लीकेशन से ये सारी चीजों को एलोवेरा जेल ट्रीट करता है और प्रिवेंट करता है। तो ये कुछ बहुत ही खास बेनिफिट्स होते हैं एलोवेरा जेल का हमारे बालों के लिए। अब देख लेते हैं कि इस हेयर सीरम को बनाने के लिए हमें कौन कौन से इंग्रेडिएंट चाहिए। तो सबसे पहले आपको लेना है एलोवेरा जेल। आप यहाँ पे फ्रेश लीफ वाला जेल भी यूज कर सकते हैं, अगर नहीं है तो फिर आप मार्केट वाला जेल भी यूज कर सकते हैं, बट मेक श्योर कि आप ट्रांसपेरेंट एलोवेरा जेल ही यूज करेंगे, उसमें कोई भी आर्टिफिशियल कलर ऐड नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो आपको एक से दो चम्मच एलोवेरा जेल लेना है। दूसरा इंग्रेडिएंट आपको इसमें ऐड करना है castor oil. Again castor oil हमारे बालों की थिकनेस को इंक्रीज करता है और हमारे जड़ों को मजबूत बनाता है, जिससे बालों की ग्रोथ अच्छी हो जाती है। तो एक टेबल स्पून आपको यहाँ पे लेना है कैस्टर ऑयल। नेक्स्ट आपको लेना है बादाम का तेल। आपको यहाँ पे प्योर आलमंड ऑयल यूज करना है। अगर आप प्योर आलमंड ऑयल की बात करें तो हमदर्द का रोगन बादाम शरीन सबसे ज़्यादा प्योर लगता है। वो इतना प्योर होता है कि आप उसको खा भी सकते हैं और लगा भी सकते हैं। तो अगर आप प्योर तेल यूज़ करते हैं तो उसका रिजल्ट भी आपको बहुत जल्दी और बहुत अच्छा दिखता है। तो आप कोशिश करें कि वही ऑयल का यूज़ करें, वो कहीं पे भी बहुत ही आसानी से मिल जाता है। तो आपको यहाँ पे ऐड करना है एक चम्मच बादाम का तेल। और नेक्स्ट फिर आपने इसमें ऐड करना है रोज़मेरी ऑयल, तीन से चार ड्रॉप्स। अगर आपके पास है तो डालें, नहीं है तो फिर आप इसको स्किप कर दें। अगर डालेंगे तो इसकी गुडनेस और भी अच्छी हो जाएगी, क्योंकि रोज़मेरी जो ऑयल होता है वो हमारे बालों के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है, ठीक है। इन सारी चीज़ों को आप बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए और इसको लेके आपको सिर्फ अपने रूट्स पे, अपने स्कैल्प में अप्लाई करना है और रात भर के लिए इसको अपने बालों पे ही रहने देना है। ओवरनाइट रखने के बाद आप नेक्स्ट डे अपने बालों को वॉश कर लीजिए। इस हेयर सीरम को आपको सिर्फ हफ्ते में दो बार अप्लाई करना है। जिस दिन भी आप हेयर वॉश करते हैं उससे एक दिन पहले आप रात में ही इसको अप्लाई कर लीजिए और नेक्स्ट डे अपने बालों को वॉश कर लीजिए। तो कम से कम एक से दो मंथ तक इस रेमेडी को आपको कंटिन्यू यूज करना है। एंड ट्रस्ट मी, इस सीरम को यूज करने के बाद कुछ टाइम के बाद आप देखेंगे कि आपके बालों की जड़ें इतनी स्ट्रांग हो जाएंगी, इतनी मजबूत हो जाएंगी कि आपके बालों का झड़ना टूटना रुकेगा, आपके बालों की ग्रोथ अच्छी हो जाएगी और आपकी स्कैल्प हेल्थ भी बहुत इंप्रूव होगी।
सारी इंग्रेडिएंट हमारे घर पे ही होती है, बस इसको आपको बना के यूज़ करना है। तो आप सब इस आसान सी हेयर सीरम को बना के यूज़ करें और यूज़ करने के बाद जो भी आपको रिजल्ट मिलता है वापस आके मेरे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। ये वीडियो आपको कैसी लगी नीचे कमेंट सेक्शन में बताएं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो जल्दी से वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी बहुत सारी वीडियो को देखने के लिए। आप सबसे जल्द मुलाकात होगी एक नई रेमेडी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।